हलो फ्रेंट्स, ओला का नाम सुनते ही जो सबसे पहले चीज हमारे दिमाग में आती है वो है ओला कैप्स पट डू यू नो कि ओला इलेक्रिक स्कूटर के सेग्मेंट पे एक रेवलुशन लेकर आ रहा है जी हाँ, in a very unique way आज ओला ने confirm किया है कि all the interested customers अब कमपनी के website पे एक small refundable amount of rupees 499 से इस ओला स्कूटर के booking कर सकते हैं और इन कस्कूटर के delivery priority पे की जाएगी अपने शांदार stylist look के साथ ओला स्कूटर ने बहुत सारे लोगों को अपना दिवाना बनाया हुआ है और आप ये booking announcement लोगों को और भी excited कर रही है ये स्कूटर ओला future factory से शिरू होगा जो world की सबसे बड़ी electric two-wheeler factory है जिससे तमिल नाडू में 500 acres land पे बनाया जा रहा है कमपनी ने यह भी confirm किया है कि 2 million unit की annual capacity का first fade complete हो चुका है और अगले साल के end तक इसकी annual capacity को 10 million unit का plan किया गया है आपको ये भी बता दे कि ओला स्कूटर ने कई award भी जीते हैं और इस list में IHS Market Innovation Award और German Design Award शामिल है चलिए अब इसके कुछ unique features की बात करे तो ओला इस स्कूटर को 18 minutes में 0 से 50% charge करने का claim करती है और जो इसे 75 km के पार ले जाएगा फुल चार्ज होने पर इसकी range करी 150 km होने की उमीद है इसमें full LED lighting, fast charging capacity, front disc brake and ये stylish look शामिल है इतना ही नहीं, charge during ride की facility customers को देने के लिए ओला स्कूटर लगभर 400 cities में 1,00,000 charging station बनाने वाली है और इन सब के लिए company को अगले 5 साल तक के लिए लगभग 2 billion US dollar के funding मिल चुकी है ओला स्कूटर एक बार official launch होने के बाद कई नामी गिनामी companies like ether 450X, TVS IQ, बजाचेतक Electric और market leader Hero Electric को काटे के टकर देने के लिए तयार खड़ा है हलाकि Ola के official team ने confirm किया कि इसकी complete features and price बहुत जल्द वो announce करने वाले है बट अगर हम market expert की बात करें तो इसकी price लगभग 1,00,000 के round launch होने की possibility है